युहन्ना की दूसरी पत्री मुझ प्राचीन की ओर से उस चुनी हुई शिरी मती और उसके लड़के बालों के नाम, जिनसे मैं उस सच्चाई के कारण सत्य प्रेम रखता हूँ, जो हम में स्थिर रहती है, और सरवदा हमारे साथ अटल रहेगी, केवल मैं ही नहीं, परण वो सब भी प्रेम रखते हैं, जो सच्चाई को जानते हैं, परमेश्वर पिता और पिता के पुत्र, येशु मसीह की ओर से, अनुग्रह और दया और शानते, सत्य और प्रेम सहित हमारे साथ रहेगे, मैं बहुत आनन्दित हुआ, कि मैंने तेरी कितने लड़के बालों को उस आग्या के अनुसार, जो हमें पिता के ओर से मिली थी, सत्य पर चलते हुए पाया, अब हे शुरी मती, मैं तुझे कोई नई आग्या नहीं, पर वही जो आरंभ से हमारे पास है, लिखता हुँ और तुझे से बिनिती करता हुँ, कि हम एक दोसरे से प्रेम रखें, और प्रेम यह है, कि हम उसकी आग्याओं के अनुसार चलें, यह वही आग्या है, जो तुमने आरंभ से सुनी है, और तुम्हें इस पर चलना भी चाहिए, क्योंकि बहुत से ऐसे भर्माने वाले जगत में निकल आये हैं, जो यह नहीं मानते, कि यिशु मसी शरीर में होकर आया है, भर्माने वाला और मसी का विरोधी यही है, अपने विशय में चौकस रहो, कि जो परिश्रम हमने किया है, उसको तुम ना बिगाड़ो, वरन उसका पूरा प्रतिफल पाओ, जो कोई आगे बढ़ जाता है, और मसीही की सिक्षा में बना नहीं रहता, उसके पास परमेश्वर नहीं, जो कोई उसकी सिक्षा में स्थिर रहता है, उसके पास पिता भी है, और पुत्र भी, यदी कोई तुम्हारे पास आए, और यही शिक्षा ना दे, उसे ना तो घर में आने दो, और ना नमस्कार करो, क्योंकि जो कोई ऐसे जन को नमस्कार करता है, वह उसके बुरे कामों में साक्षी होता है, मुझे बहुत से बातें तुम्हें लिखनी हैं, पर कागज और सियाही से लिखना नहीं चाहता, पर आशा है कि मैं तुम्हारे पास आऊंगा, और सम्मुख होकर बात चीत करूंगा, जिससे तुम्हारा आनंद पूरा हो, तेरी चुनी हुई बहन के लड़के बाले तुझे नमस्कार कहते हैं, जिससे लिखना आनंद पूरा हो,